Hello friends, welcome to MRKSTUDY. इस वीडियो में हम बात करेंगे एडिशन और cohesion की, मतलब आसंजन और ससंजन। ठीक है, तो फ्लूइड मैकेनिक्स का एक टॉपिक है एडिशन एंड cohesion, इसको हम देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, विद कॉन्सेप्ट के साथ देखेंगे। एग्जाम्पल लूँगा मैं चार पाँच, ठीक है, और क्वेश्चन भी आपको कैसे पूछा जाता है वो क्वेश्चन भी कराऊंगा। ठीक है, तो आपको भाई वीडियो को पूरा देख लेना है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, इससे पहले आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना भाई, सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, मैकेनिकल वाले और सिविल वाले, ठीक है, सिविल में भी ये आता है। और बाकी टेलीग्राम पे इसकी PDF भी मिल जाएगी आपको, PDF भी आप प्राप्त कर सकते हो MRKSTUDY डाल के टेलीग्राम पे, या फिर लिंक जो है टेलीग्राम के वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दी है, वहाँ से भी कर सकते हो। चलिए तो हम देखते हैं, यहाँ पे देखिए सबसे पहले बात आती है कि मैं कैपिलरी ट्यूब होती है, ये पतली सी जो ट्यूब है इसको हम कैपिलरी ट्यूब बोलते हैं। कैपिलरी ट्यूब को अगर हम वाटर में डालते हैं, एच टू ओ मतलब वाटर हो गया, और वाटर में आप डिप करते हो, डिप या फिर डुबाते हो, तो इस तरीके का शेप बन जाता है ट्यूब में, दिख रहा है, इस तरीके का शेप बन गया, मतलब इस तरीके का बन गया। अगर इसी कैपिलरी ट्यूब को आप एच जी मतलब पारा, हिंदी में पारा बोलते हैं या फिर मरकरी बोलते हैं, इसको अगर इसमें फिल कर डिप करोगे तो इस तरीके का शेप बन जाएगा, मतलब इस तरीके का ऊपर की साइड में। तो क्यों होता है ये, ठीक है, क्यों बता सकता है? तो इस कॉन्सेप्ट को हम समझते हैं अच्छी तरीके से। उससे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, इससे पहले हम देखेंगे मॉलिक्यूल। मॉलिक्यूल क्या होता है, फिर एडिशन cohesion सब कुछ एक एक करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए what is molecule. Molecule में हम देखते हैं कि the smallest unit, unit into which a substance can be divided without changing its chemical nature. मतलब सबसे छोटी इकाई जिसमें किसी पदार्थ को उसकी रासायनिक प्रकृति को बदले बिना विभाजित किया जा सकता है। मतलब कोई भी आपके पास, कोई भी आपके पास सब्सटेंस है, ठीक है, मान लो ये सब्सटेंस है, इसको हम डिवाइड कर सकते हैं टू पार्ट्स में बिना केमिकल रिएक्शन के। ठीक है, ये चीज़ हो गई। तो आपको मॉलिक्यूल दिख रहे होंगे, ये मॉलिक्यूल हम इसको कह सकते हैं, जैसे वाटर के मॉलिक्यूल हैं, ये छोटे-छोटे जो दिख रहे हैं ना आपको, ये इसको हम मॉलिक्यूल हम बोल सकते हैं। ठीक है, तो इस मॉलिक्यूल को हम जब एक साथ मिलाएंगे तो इस तरीके का ये वाटर फॉर्मेशन बन जाएगा। इतनी बात क्लियर। अब हम आगे देखते हैं।
देखिए कंडीशन ऑफ मॉलिक्यूल, कंडीशन जो होती है मॉलिक्यूल की वो कैसे हो सकती है, जैसे कि condition of molecule different case, सबसे पहले सॉलिड का केस, लिक्विड केस और फिर गैस। तो सॉलिड के केस में जो सबसे जो, अ, वो होंगे मॉलिक्यूल होंगे वो सबसे ज़्यादा पास पास में होंगे, ठीक है, ये चीज़ हो गई, इसलिए वो सॉलिड होता है। जैसे मान लो कि आपने लिया, जैसे ब्लॉक ले लिया आयरन का, आयरन का ब्लॉक ले लिया, फिर या वुड ले लिया, ठीक है, वुड, तो इनके जो मॉलिक्यूल होंगे वो सबसे पास पास में होंगे, इसलिए वो सॉलिड होती है। लिक्विड आप सब जानते हो, लिक्विड में क्या होता है, इसके जो मॉलिक्यूल होते हैं उसमें थोड़ा थोड़ा स्पेस होता है, वो दूर दूर होते हैं, थोड़े थोड़े दूर दूर, ठीक है। तो ये लिक्विड के जो मॉलिक्यूल हैं इस तरीके से हम इसको शो करा सकते हैं। गैस के मॉलिक्यूल हैं, गैस के मॉलिक्यूल और ज़्यादा दूर दूर होते हैं, ठीक है। इनमें इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स जो होता है वो बहुत कम होता है, इसमें इंटरमॉलिक्यूलर जो फोर्स होगा वो बहुत ज़्यादा होगा, ये पास पास होते हैं, इसमें इससे भी क्या है कम होगा, और इसमें बहुत ज़्यादा कम होता है, ठीक है। ये चीज़ें हो गई। अब आगे देखते हैं, यहाँ पे हम बात करेंगे ससंजन। ससंजन मतलब cohesion, जो टॉपिक था हमारा उससे रिलेटेड बात करेंगे। छोटा सा टॉपिक है, हम जल्दी से ख़त्म करते हैं इसको। Property of fluid by which is own और same type molecule are attracted is called cohesion. मतलब हिंदी में हम इसको देखते हैं तो क्या है, तरल का वह गुण जिसके कारण किसी तरल के अणु एक दूसरे को आकर्षित होते हैं ससंजन कहलाते हैं। जैसे एग्जाम्पल पारा, पेंट तथा सरेस में ससंजन का गुण अधिक होता है। समझ में नहीं आया होगा, ठीक है, मैं आपको एक एग्जाम्पल लेके समझाता हूँ। देखिए ये एक एग्जाम्पल है, इसमें देखिए समझिए। देखिए आपके पास, आपको सामने ये फिगर दिख रहा है, इस फिगर में आप देख सकते हो कि एक वुड है, लकड़ी है, लकड़ी पे आपको दो ड्रॉप दिख रही होंगी, ठीक है, ये एक ड्रॉप है, ये दूसरी ड्रॉप है। अगर ये ड्रॉप जैसे सेम टाइप के मॉलिक्यूल है ये, ठीक है, ये सेम टाइप के मॉलिक्यूल है, सेम टाइप, सेम टाइप के मॉलिक्यूल, ये भी, ये भी लिक्विड है, ये भी लिक्विड है। जैसे बारिश हो गई है, मान लो बारिश हो गई है, ठीक है, बारिश हो गई है तो बारिश होने से क्या होता है, ये लकड़ी पे बूंद हो जाती हैं, अब ड्रॉप हो जाती हैं, तो ड्रॉप क्या है, इस तरीके से टपक रही हैं, आपको दिख रहा होगा। अब ये इस शेप में जो बनी है तो ये पास पास में आएगी, ठीक है, ये सेम टाइप ऑफ मॉलिक्यूल यहाँ पे इस तरीके से पास पास में आएंगे। तो इस पास पास में आके, तो यहाँ पे जब पास में आएंगे तो ये दोनों एक बड़ी ड्रॉप बना लेंगे, ठीक है, बड़ी ड्रॉप बना लेंगे। तो इस सेम टाइप के मॉलिक्यूल जब अट्रैक्शन करते हैं तो इसको हम बोलते हैं क्या, cohesion, ठीक है।
Cohesion बोलेंगे इसको, ठीक है, ससंजन बोलते हैं हिंदी में। समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो तभी मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे देखिए, तभी बताया था कि प्रॉपर्टी ऑफ फ्लूइड मतलब property of fluid by own molecule, own मतलब खुद के मॉलिक्यूल और same type molecule, molecule are attracted is called cohesion, ठीक है, हिंदी में भी लिखा हुआ है। तो ये सब इसके एग्जाम्पल, इसको हम समझते हैं बाद में लास्ट में जाके, ठीक है, ये समझ में आ गया। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन बनता है वो मैं आपको क्वेश्चन बता दूं कि क्वेश्चन बनता कैसे है। एसएससी जेई में आया हुआ और 2018 में आया हुआ है। देखिए, property of a fluid by which is own molecule are attracted is called, तो अभी मैं जस्ट पढ़ाया था, उसको बोलते हैं cohesion, ठीक है। तो ये सारी चीज़ हम पढ़ेंगे, विस्कोसिटी भी पढ़ेंगे, कंप्रेसिबिलिटी पढ़ेंगे, एडिशन भी पढ़ेंगे, सारी चीज़ पढ़ेंगे, ठीक है। अब हम देखते हैं एडिशन। एडिशन क्या होता है? एडिशन देखिए क्या होता है। एडिशन को हम बोलते हैं ससंजन, ससंजन बोलते हैं हिंदी में। तो property of fluid by which is different type of molecule are attracted is called adhesion. मतलब डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मॉलिक्यूल अगर अट्रैक्शन करते हैं, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन उनके बीच में होता है, डिफरेंट डिफरेंट पार्टिकल अगर आपके पास हैं, मॉलिक्यूल हैं, तो उसमें होगा एडिशन। जैसे तरल का वह गुण जिसके कारण विभिन्न प्रकार के अणु एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, आसंजन कहलाते हैं। या किसी तरल और ठोस के अणुओं का आपस में आकर्षित होना, तरल और ठोस का अणुओं में। अब देख लें इसको एग्जाम्पल से हम समझते हैं, इसके बाद अच्छे से समझ में आएगा। देखिए आपको दिख रहा होगा एक ग्लास, ग्लास में क्या है, वाटर है, ठीक है, वाटर दिख रहा होगा। अब मान लेता हूँ मैं यहाँ पे ये जो ग्लास है, ग्लास का जो मॉलिक्यूल है उसको मैं एक मान ले रहा हूँ, ठीक है। वाटर का मॉलिक्यूल आपको दिख रहा होगा, इसको हम दो मान ले रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक और मॉलिक्यूल है वाटर का, उसको हम तीन मान ले रहे हैं। तो देखो दो मॉलिक्यूल और तीन मॉलिक्यूल, ये तो सेम टाइप के मॉलिक्यूल हैं, ठीक है, सेम टाइप के मॉलिक्यूल हैं, तो हम इसको बोलेंगे cohesion, ठीक है, cohesion बोलेंगे, सेम टाइप के मॉलिक्यूल जो कि हम पढ़ चुके हैं ऊपर, ठीक है। अब इसमें बात करेंगे यहाँ पे एक, एक टाइप का मॉलिक्यूल एक और दो, जो कि डिफरेंट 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 है, ठीक है। एक, एक है वो ग्लास का है, ग्लास का है, दूसरा है वाटर का, ठीक है, वाटर का है, तो ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट हो गए। तो डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल जब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है उन दोनों के बीच में, ठीक है, तो इसको बोलेंगे एडिशन। समझ में आ गया होगा। तो force of attraction between different different molecule is called adhesion, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा यहाँ पे। तो मैंने क्या लिखाया था यहाँ पे, यहाँ पे लिखाया था कि property of fluid which, which is different type of molecule are attracted is called adhesion, ठीक है। क्लियर हो गई ये बात। आगे देखते हैं।
अब आपको एक क्वेश्चन बताना है ईमानदारी से, आप सभी ने अगर वीडियो देखा है तो ध्यान से आपको बताना है, ठीक है, और इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में देना। कैपिलरिटी, कैपिलरी जो एक्शन होती है वो ड्यू टू cohesion के कारण होती है, एडिशन के कारण होती है, सरफेस टेंशन के कारण होती है, या फिर ऑल और करेक्ट है, ठीक है। बहुत बार पूछ, क्वेश्चन पूछा गया, इसमें कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा होता है। इसको मैं कम्युनिटी टैब में भी डाल दूंगा, ठीक है, मतलब लेकिन आपको सभी को बताना ज़रूर है, इससे मुझे पता चलेगा आप वीडियो देख रहे हो, ठीक है। चलिए, और आपको पता भी चल जाएगा ये क्यों होता है, तो आप बता भी सकते हो, उससे मुझे भी पता चल जाएगा कि कैसे आप आंसर दे रहे हो। चलिए आगे देखते हैं। आगे देखो एग्जाम्पल देखते हैं, थोड़ा इंग्लिश में लिखा हुआ है, कोई बात नहीं, इसको हम समझ लेते हैं अच्छी तरीके से, ठीक है। पेंट ऑन वॉल, मतलब आप पेंट करते हो वॉल पे, दीवार पे पेंट करते हो, ठीक है, तो किसका एग्जाम्पल है ये? देखो, applying a coat of paint on a wall is one of the perfect example of adhesive force. Adhesive हो रहा है इस जगह पे in action. The process involve depositing, depositing and polymer layer on the surface of wall. The force of attraction act, acting between the molecule or paint and the wall help the containing paint be deposited over the wall and is called adhesive force. The strong to be his force attraction, the longer will be life of paint coating on the wall. It can improve by improving the substrate, substrate. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये आप पेंट कर रहे हो दीवार पे, ठीक है, दीवार पे पेंट कर रहे हो, तो दीवार है वो एक हो गया, ठीक है, पेंट जो हो गया वो दो हो गया, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मॉलिक्यूल हैं, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, एडेसिव होगा, Adhshive force होगा। अब दीवार और इसके बीच Adhshive force काम कर रहा है, जो कि एक अच्छी तरीके से एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ले रहा है बीच में, ठीक है, अच्छी तरीके से इसको कसाव में करता है। तो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, the strong to be is force of attraction, ठीक है। ये एक एग्जाम्पल हो गया एक Adhshive force का, ठीक है, समझ में आ गया होगा। वेट सरफेस, यहाँ पे आप देखिए एक एग्जाम्पल आपको दिख रहा है वेट सरफेस, मतलब सरफेस आपकी गीली हो जाती है। जैसे when a water fall on any surface, जैसे आपको फिगर में भी दिख रहा होगा, it spread out of thoroughly, मतलब फैला देते हैं एक सरफेस पे वाटर को। This spreading of water cause on an intermolecular interaction to get develop between the water and molecule and surface molecule.
The force of attraction between the molecule two different substance is called adhesive force. तो आपको दिख रहा होगा जब हम वाटर फैला देते हैं ज़मीन पर तो होता क्या है कि वाटर का मॉलिक्यूल और जो सरफेस का जो मॉलिक्यूल होता है वो दोनों फोर्स ऑफ अट्रैक्शन करते हैं, ठीक है। तो इसको हम बोलेंगे यहाँ पे क्या बोलेंगे, Adhshive force, ठीक है। Adhesive force is responsible for the floor to get wet, मतलब Adhshive force जो होता है वो फ्लोर को गीला करने में, ठीक है, रेस्पॉन्सिबल होता है। When a liquid is poured into it, जब हम पानी को फैला देते हैं सरफेस पे। चलिए ये चीज़ हो गई Adhshive force की। मेकअप, सभी लोग मेकअप करते हो, जैसे देखो फिगर में आपको दिख रहा होगा एक लड़की है मेकअप कर रही है। तो यहाँ पे देखिए, putting on a makeup is one of the most common daily life of activities the involve the concept of adhesion. The cosmetic product do not get off the skin easily. मतलब आपको दिख रहा होगा कि हम जब मेकअप कर लेते हैं तो एक जो मेकअप वाला प्रोडक्ट होता है वो हमारी स्किन होती है, दोनों के जो मॉलिक्यूल होंगे वो अलग अलग होंगे, ठीक है। तो वो Adhshive force का एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो होगा वो Adhshive force बनाएगा उस जगह पे, तो उसको हम रिमूव करना आसान नहीं होता है, ठीक है। जैसे हम लगा लेते हैं कोई भी चीज़, मान लो कि लिपस्टिक लगा ली होठों पे, तो लिपस्टिक अलग एक अलग वो हो गया, तो उसके मॉलिक्यूल अलग होंगे और हमारे लिप्स के वो मॉलिक्यूल वो भी अलग होंगे, ठीक है। हमें हमारा भी बॉडी भी तो मॉलिक्यूल से बनी है, सेल्स बन सेल्स से बनी है ना, तो सेल्स भी एक एग्जाम्पल हो गया मॉलिक्यूल का, मान लो तो, ठीक है। अब दोनों क्या है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन करेंगे, दोनों चीज़ें अलग अलग हो गई, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन करेंगे तो यहाँ पे Adhshive force बनना है, तो ईजी नहीं होता है उसको छुटाना, मतलब रिमूव करना, ठीक है। It is required an external force to remove, मतलब इसको एक्सटर्नल फोर्स की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, रिमूव करने के लिए makeup from the face. The force that help the product to stay in contact with the skin is known as adhesive force. It help to makeup molecule to stick stick to the skin molecule unless acted upon the an external force in order to remove it. मतलब इसको इसीलिए हम इसको जब हम लगाते हैं ना तो इस एक्सटर्नल फोर्स इसको ज़रूरत पड़ती है इसको हटाने के लिए। तो ये चीज़ हो गई Adhshive force और मैंने Cohesive force को क्लियर करा है विद एग्जाम्पल, ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। तो भाई सभी लोगों को क्या करना है, लाइक ज़रूर कर देना है वीडियो को। मेहनत लगती है कॉन्टैक्ट बनाने में और मैं आपको बेहतरीन से बेहतरीन पढ़ाने की कोशिश करूँगा, ठीक है, विद एग्जाम्पल, ठीक है। और इसके बाद सरफेस टेंशन और कैपिलरी एक्शन को भी क्लियर करूँगा, उसके बाद विस्कोसिटी, ठीक है। तो इसकी प्लेलिस्ट भी बना दूंगा जिससे आपको क्वेश्चन भी तैयार होते जाएंगे। फ्लूइड मैकेनिक्स में पूरा फ्लूइड मैकेनिक्स अच्छी तरीके से मैं आपको क्लियर करता जाऊंगा एक एक टॉपिक को लेके, ठीक है। तो भाई सभी लोगों को क्या करना है, चैनल को भाई सब्सक्राइब कर लेना सभी लोग, और टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लेना जिससे आपको PDF भी मिलती रहेगी इन, इनकी, ठीक है, PDF भी आपको मिलती रहेगी। चलिए तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।